ज्यादा तर लोगों के लिए भालू के साथ सामना इस तरह तो बिल्कुल नहीं दिखता कुछ इस तरह का दिखता है और ये ठीक उसी परकार का वैभार है जिससे आपको अपनी जान गमानी पर सकती है लेकिन चिंता करने की कोई आवसकता नहीं है क्योंकि हम आपको बताएं कि आप भालू के हमले से कैसे बच सकते हैं आप देख रहे हैं और ये है भालू के हमले से कैसे बचें अगर आप जंगल में सेर करने जाते हैं तो भालू आपके लिए सबसे बड़ी चिंता नहीं होनी चाहिए वे आम तोर पर बिना किसी एसपस्ट कारण के लोगों पर हमल नहीं करते हैं तब तक नहीं जब तक कि वे भूख से मरना रहे हों या आप उनके बच्चों के बहुत करीब ने चले जाएं लेकिन अगर आप एक भालू से मिलते हैं जो बहुत गुस्से में आपकी ओर बढ़ रहा है तो आपको क्या करना चाहिए क्या आपको दौर कर अपन भालू की पहचान करें भालू के बारे में सबसे पहली बात आपको ये जाननी चाहिए कि वे सभी एक जैसे नहीं हैं अपनी सरवाईवल स्ट्रेटेजी चुनने से पहले आपको ये पता लगाना होगा कि आपका सामना किस तरह के भालू से हुआ है चीजों को और अधिक अधिकर गहरे रंग के भूरे बाल, गोल कान, कंधे के उपर एक कूबर और लंबे पंजे हैं इसके सरीर की लंबाई 6.5 फीट तक होती है इसके बाद दूसरे नंबर पर है ब्लैक बियर यानि काला भालू इसकी कुछ विसेस्ताएं हैं कि इसकी स्ट्रेट फेसियल प्रफ पूटे सफेद बाल, छोटी पूच और विसाल पंजे और इसके सरीर की लंबाई 11 फीट तक हो सकती है सभी भालू आपको देखते ही हमला नहीं करेंगे उदाहरन के लिए काले भालू उतने आक्रामक नहीं होते जितने की ग्रिजली या भूरे भालू जब तक कि उन्हें खत्रा महसूस नहों लेकिन यदि आप आर्टिक में खुद को अकेला पाते हैं और एक पोलर बियर आपकी ओर बढ़ रहा है तो आज सायत आपका आकरी दिन हो सकता है क्योंकि पोलर बियर के लिए आप पहली नजर में ही सिकार है अगर आप अपने हाथों में बंदूक लेकर जंगल में घूमना पसंद करते हैं तो हमारे पास आपके लिए एक अच्छी ख़बर है एक ऐसी चीज जो भालू के खिलाफ और भी अधिक प्रभावसाली है बियर इस्प्रे ये सभी भालू पर काम करता है जब भी आप भालू के इलाके में जाते हैं तो आपको इसे अपने सामनी की जिब में रखना चाहिए क्योंकि अगर मान लीजिए एक भूरा भालू आप पर हमला करता है तो आपके पास इस्प्रे फायर करने के लिए केवल कुछ सेकेंड्स होंगे तो ऐसे में तेजी से इस्प्रे को निकालिए अपनी बाहों को इस्थिर कीजिए और भालू की नाख, आख और मुह पर निसाना लगाईए और जब भालू आपसे 10 मीटर की दूरी पर हो तो लगभग 2 सेकेंड तक इस्प्रे कीजिए और फिर जितनी जल्दी हो सके वहां से भाग जाईए लेकिन क्या हो अगर आपके पास बीर इस्प्रे न हो तब आप क्या करेंगे स्टेप 4 अपनी रननीती चुने अगर आपका सामना एक काली भालू के साथ होता है तो सायद आप सुरक्षित बच सकते हैं लेकिन किसी पेर पर चड़ कर अपनी जान जोखी में मट डालें काले भालू आपसे बेहतर पेरों पर चड़ सकते हैं और हाँ मरने का नाटक करने की कोशित तो बिल्कुल न करें क्योंकि काले भालू को इससे कोई फर्क नहीं परता इसके बजाए भालू पर एक डंडे से हमला करें उस पर पत्थर फेके और उसे दिखाओ की असली बॉस कौन है लेकिन ग्रिजली यानि भूरे भालू के साथ ऐसा नहीं है आप भूरे भालू से भाग नहीं सकते इससे पहले आपको सोचे वह आपको पकर लेगा और आपको खा जाएगा आपके लिए सबसे बहतर होगा कि एक भूरून की तरह लेट जाएं और अपने सर, गरदन और पेट की रख छा करें इसी को हम मरने का नाटक करना कहते हैं अगर भूरे भालू को आपसे किसी परकार का खत्रा महसूस नहीं होता है तो वह चला जाएगा लेकिन उठने के लिए जल्दी न करें हमले के बाद कम से कम 20 मिनट तक नीचे लिटे रहें लेकिन पोलर बियर्स का क्या? क्या आपके जिंदा बचने की संभावना भी है? पोलर बियर्स आपके डराने से डरने वाले नहीं है और एक टन वजनी पोलर बियर्स से लड़ना भी कोई अच्छा विचार नहीं है तो ऐसे में एक बार फिर बियर्स प्रे आपके लिए सबसे अच्छा दाउ है लेकिन यदि आप एक पोलर बियर्स से लडने का फैसला करते हैं तो हमला ऐसे करें जैसे आपकी जिंदिकी दाउं पर लगी है आप इसके नाक या आँख पर हमला करने की कोशिस करें और इसके घातक पंजों से साफधान रहें आखिटकार जिंदा बचने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि पहली नजर में ही इससे दूरी बना ले सौभागी से अधिकांस भालू आपको देखकर पीछे हट जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके आज पास कोई भालू है जंगल एक खतरनाक जगह हो सकती है भले ही भालू इसमें सामिल नहूं सब कुछ एक जैसा लग रहा है है ना लेकिन रुको क्या मैं इस पेर से पहले ही गुजर चुका हूँ क्या मैं खो चुका हूँ अकेला जंगल में लेकिन चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है आपके फोन में अभी भी कोई सकती है तो आप अपना फोन निकाल कर जंगल से बाहर निकलने के तरीकों के बारे में वीडियो देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल पैर दिल फैक्ट पर